हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. मैंने अपने ब्लॉग को शाम से स्टार्ट किया है, शाम के पाँच बज रहे हैं। मैं यहाँ पे बच्चों की फरमाइश पे चिकन पकौड़े बना रही तो मैंने सोचा खुद के लिए चाय भी बनाती चलो। चिकन पकौड़े के साथ चाय बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। किस किस को पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बच्चों की फरमाइश पे आज पकौड़े तल रही मैं। आज पूरे दिन मैं वीडियो नहीं शूट कर पाई, पाँच बजे से मैंने वीडियो को शूट करना स्टार्ट किया है। आप देख सकते हैं चाय हमारी बन के रेडी हो चुकी है। मैं इसे कप में डाल लेती हूँ, फिर आपसे आगे दिखाती हूँ मैंने क्या किया है। आज बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चलने की वजह से मैंने मशीन नहीं लगाया था सुबह में, शाम में मैंने सोचा मशीन लगा देती हूँ। सुबह उठ के कपड़े फैला दूँगी तो सूख भी जाएंगे, हवा तेज़ बहुत चल रही है आजकल। चाय मैंने पी लिया है, आप देख सकते हैं रात के डिनर की मैं तैयारी कर रही। डिनर में मैं बनाने जा रही सेम मटर और आलू की सब्ज़ी, जो कि बहुत सुपर टेस्टी लगती है। आपके यहाँ किस तरीके से बनती है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं यहाँ सरसों के मसाले का यूज कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मसाला हमारा बन के रेडी हो चुका है, मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। इस सब्ज़ी को मैं कुकर में बनाने जा रही हूँ, आप चाहें तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। कढ़ाई में भी बहुत सुपर टेस्टी बनती है। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म होने दिया है, मेथी का तड़का दिया है। आप चाहें तो पाँच फोड़न का भी यूज कर सकते हैं। मसाले को इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से इसे भून लेंगे। स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक को ऐड किया है। आप देख सकते हैं नमक को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे मसाले को अच्छे से भूनेंगे। मसाला अगर हमारा अच्छे से भुन जाता है तो सब्ज़ी हमारी बहुत अच्छी बनती है। आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। सब्जियों को मैंने पहले से चॉप करके अच्छे से वॉश कर लिया था। सब्जी को इसमें ऐड करेंगे, इसे भी दो से तीन मिनट तक अच्छे से मिक्स करते हुए बार बार चलाते हुए हम इसे भून लेंगे। आप देख सकते हैं सब्जी को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसे भी मीडियम टू लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक भूनेंगे ताकि सब्ज़ी अच्छे से भून जाए। फ्रेंड्स, आलू सेम की सब्ज़ी किस किस के घर में स्टिक के साथ बनती है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के घंटी को पुश कर लीजिएगा ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी भुन के रेडी हो चुकी है। मैंने इसमें दो कप पानी को ऐड किया है। अगर आप ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो पानी को ऐड करें, वरना आधे कप पानी में ही ये सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगी। इसमें दो तीन सीटी आने तक हम इसे कुक करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने क्लोज लिड कर दिया है। इसे दो से तीन सीटी आने तक इसे कुक करेंगे। ये बहुत झटपट से बन जाने वाली रेसिपी है और बहुत सुपर टेस्टी लगती है। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए। आप देख सकते हैं सब्जी को मैंने ओपन कर दिया है। बहुत ही सुपर टेस्टी रेसिपी ये बन के रेडी हो चुकी है। तो आलू मटर सेम की सब्ज़ी किस किस को स्टिक के साथ बनाना पसंद है? सब्जी तो हमारी बन के रेडी हो चुकी है। मैं रोटी भी बना लेती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने रोटी भी बना लिया है। मुझे ज़्यादा रोटियाँ नहीं बनानी थी, पाँच छः रोटी बनानी थी क्योंकि मैंने चावल भी बनाया हुआ है।
देख सकते हैं रोटी हमारी बन के रेडी हो चुकी है, चावल भी मैंने बना लिया है और थोड़ी सी आलू की भाजी भी बनाई है। आलू मटर की भाजी थोड़ी सी सूखी मैंने बनाया हुआ है क्योंकि बच्चे ग्रेवी वाली सब्ज़ी ज़्यादा पसंद नहीं करती हैं, इसलिए मैंने थोड़ी सी सब्ज़ी भी बना दी है। अब देख सकते हैं रोटी भी बन के रेडी है, चावल भी रेडी है, यहाँ आलू भाजी भी बन के रेडी है। डिनर हमारा कंप्लीट तैयार हो तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।